Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग कर रहे हैं राजस्थान इतिहास के प्रश्न। फर्स्ट चैप्टर के अंदर ही आज हम करने वाले हैं शाकंभरी और अजमेर चौहान वंश के व उनके प्रतापी शासक। चलिए स्टार्ट करते हैं। अचलेश्वर मंदिर लेख में शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति किन से बताई गई है? अचलेश्वर मंदिर लेख में शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति किन से बताई गई है? तो ये बताई गई है कि वे चंद्रवंशी थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 2, डॉक्टर दशरथ शर्मा के मतानुसार शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति किन से बताई गई है? तो शाकंभरी के चौहानों की उत्पत्ति के संबंध में हमने देखा कि अचलेश्वर मंदिर लेख में बताया गया है कि वे चंद्रवंशी थे। वहीं डॉक्टर दशरथ शर्मा कहते हैं कि ये ब्राह्मण वंश से थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 3, किस शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण माना गया है? किस शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण माना गया है? तो इसका सही आंसर है बिजोलिया शिलालेख। बिजोलिया शिलालेख में बताया गया है कि चौहान जो है वो वत्स गोत्रीय ब्राह्मण हैं। नेक्स्ट है बिजोलिया शिलालेख के अनुसार ही सांबर झील का निर्माता कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सांबर झील का निर्माता जो है वो है वासुदेव चौहान। तो यह किसमें बताया गया है? बिजोलिया शिलालेख के अनुसार। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि बिजोलिया शिलालेख के अनुसार सांबर झील का निर्माता वासुदेव चौहान है। नेक्स्ट देखिए, हर्षनाथ लेख में किस प्रतापी चौहान नरेश की विजयों का उल्लेख है? हर्षनाथ लेख में किस प्रतापी चौहान नरेश की विजयों का उल्लेख है? आंसर है विग्रहराज द्वितीय। विग्रहराज द्वितीय। चौहान प्रारंभ में गुर्जर प्रतिहारों के सामंत थे। चौहानों को सबसे पहले किसने गुर्जर प्रतिहारों से मुक्त कराया? तो वो शासक थे गुवक प्रथम, जिन्होंने गुर्जर प्रतिहारों से चौहानों को मुक्त कराया। नेक्स्ट देखिए, किस चौहान नरेश ने गुजरात के चालुक्य नरेश मूलराज को परास्त किया? तो किस चौहान नरेश ने गुजरात के चालुक्य नरेश मूलराज को परास्त किया? इसका सही उत्तर है विग्रहराज द्वितीय। विग्रहराज द्वितीय, जिनको हर्षनाथ लेख में उनकी विजयों का उल्लेख जो है वो किया गया है। किसका? विग्रहराज द्वितीय का। अगला देखिए, पृथ्वीराज विजय किस शासक को वैरीघट कहा गया? पृथ्वीराज विजय में किस शासक को वैरीघट या शत्रु संहारक कहा गया? आंसर है गोविंद तृतीय। किसे कहा गया? गोविंद तृतीय को।
गजनी शासक को मारवाड़ में आगे बढ़ने से किसने अपनी शक्ति से रोका? गजनी शासक को मारवाड़ में आगे नहीं बढ़ने दिया तो वो चौहान राजा गोविंद तृतीय, जिन्हें क्या कहा गया था अभी हमने देखा, पृथ्वीराज विजय में वैरीघट्ट कहा गया। अजय राज चौहान शासक कब बने? अजय राज चौहान शासक कब बने? तो सही आंसर है 1105 ईस्वी में अजय राज चौहान शासक बने और जिन्होंने अजय मेरू दुर्ग या अजय नगर बसाया था। अजमेर नगर किसने बसाया? तो हमने देखा कि अजय राज चौहान 1113 ईस्वी में अजमेर नगर बसाया। अजय राज चौहान ने अजय प्रिय द्रम सिक्के चलाए जो किस धातु से बनाए गए थे? अजय राज चौहान ने अजय प्रिय द्रम सिक्के चलाए जो तांबे और चांदी इनके बने हुए थे। चांदी और तांबे के सिक्के चलाए अजय राज चौहान ने। किस चौहान नरेश ने अजमेर में आना सागर झील का निर्माण करवाया? तो वो कौन से चौहान शासक थे अजमेर के जिन्होंने अजमेर में आना सागर झील का निर्माण करवाया? तो इसका सही आंसर है अर्णोराज। अर्णोराज ने अजमेर में आना सागर झील का निर्माण करवाया। पुष्कर में बराह मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो वो अर्णोराज ही थे जिन्होंने अजमेर में आना सागर झील और पुष्कर में बराह मंदिर का निर्माण करवाया। प्रसिद्ध विद्वान देवबोध एवं धर्मघोष को किस चौहान नरेश ने सम्मानित किया? प्रसिद्ध विद्वान देवबोध और धर्मघोष को किस चौहान नरेश ने सम्मानित किया? तो वो अर्णोराज चौहान थे जिन्होंने प्रसिद्ध विद्वान देवबोध और धर्मघोष को सम्मानित किया। वह चौहान शासक जिसने तोमर को पराजित कर दिल्ली पर सबसे पहले अधिकार किया था। तो दिल्ली पर सबसे पहले अधिकार करने वाले चौहान शासक जिन्होंने तोमरों को पराजित किया वो थे विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है ये, आपको याद रखना है। विग्रहराज चतुर्थ जिनको बीसलदेव भी कहते हैं। किस चौहान नरेश को जयानक भट्ट ने कवि बांधव कहा? किस चौहान नरेश को जयानक भट्ट ने कवि बांधव कहा? तो इसका सही आंसर है विग्रहराज चतुर्थ। इनको कवि बांधव किसने कहा? जयानक भट्ट ने।
हरिकेली नाटक की रचना किसने की थी? हरिकेली नाटक की रचना किसने की थी? तो इसका सही आंसर है विग्रहराज चतुर्थ ने हरिकेली नाटक की रचना की थी। ललित विग्रहराज नाटक की रचना किसने की थी? तो इसका सही आंसर है ललित विग्रहराज नाटक की रचना सोमदेव ने की थी। याद रखना है, थोड़ा सा ही अंतर है कि सोमदेव ने तो ललित विग्रहराज नाटक की रचना की, इसके अलावा हमने अभी देखा हरिकेली नाटक की रचना जो है वो की विग्रहराज चतुर्थ ने। किस चौहान शासक ने गजनी के खुसरू शाह को पराजित किया? तो वो कौन थे चौहान शासक जिसने गजनी के खुसरू शाह को पराजित किया? तो वे विग्रहराज चतुर्थ ही थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 21, किस चौहान शासक को बीसलदेव भी कहा जाता है? तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि विग्रहराज चतुर्थ को बीसलदेव के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, अजमेर में बीसलदेव द्वारा बनाई गई संस्कृत पाठशाला को तोड़वाकर किसने वहां पर 2.5 दिन का झोपड़ा बनाया? तो बीसलदेव यानी विग्रहराज चतुर्थ ने संस्कृत पाठशाला बनवाई अजमेर में, जिसको तुड़वाया कुतुबुद्दीन ऐबक ने और वहां पर 2.5 दिन का झोपड़ा बनाया। किस चौहान नरेश ने बीसलपुर कस्बा बसाकर बीसलपुर झील का निर्माण करवाया? तो यहाँ नाम से ही पता लग रहा है कि बीसलदेव ने, विग्रहराज चतुर्थ ने बीसलपुर कस्बा बसाया और वहां बीसलपुर झील का निर्माण करवाया। किस चौहान शासक का समय सपाल दक्ष का स्वर्ण युग कहा जाता है? सपाल दक्ष का स्वर्ण युग कहा जाता है विग्रहराज चतुर्थ के समय को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 25, किसने कहा कि जब विग्रहराज चतुर्थ की मृत्यु हो गई तो कवि बांधव की उपाधि ही निरर्थक हो गई, क्योंकि इस उपाधि को धारण करने की क्षमता किसी में नहीं थी। तो ये शब्द जो है वह विग्रहराज चतुर्थ के लिए किसने कहे कि जो कवि बांधव की उपाधि है वो निरर्थक ही हो जाएगी यदि विग्रहराज की मृत्यु हो गई तो ये कहने वाले थे जयानक। कौन थे? जयानक। नेक्स्ट है क्वेश्चन 26, पृथ्वीराज चौहान तृतीय शासक कब बने? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय शासक बने 1177 ईस्वी में। नेक्स्ट है 27 क्वेश्चन, जब पृथ्वीराज चौहान शासक बने तब उनकी आयु कितनी थी? जब पृथ्वीराज चौहान शासक बने तो उनकी उम्र कितनी थी? तो उनकी उम्र थी उस वक्त 11 वर्ष और शासक कब बने? 1177 ईस्वी में।
पृथ्वीराज चौहान के शासनकाल की प्रथम विजय कौन सी थी? तो सबसे पहले उन्होंने विजय किया था सतलज प्रदेश के भंडारकों को पराजित कर। पृथ्वीराज चौहान ने सबसे पहले सतलज प्रदेश के भंडारकों को पराजित किया और अपनी प्रथम विजय की। तराइन का पहला युद्ध कब हुआ? तो सभी जानते हैं कि 1191 ईस्वी में तराइन का प्रथम युद्ध होता है और नेक्स्ट तराइन का जो दूसरा युद्ध है वह एक साल बाद 1192 ईस्वी में होता है। तो आज हमने यहाँ तक प्रश्न कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम रणथंभौर के चौहान शासकों के बारे में पढ़ेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चैप्टर आप लोगों ने पढ़ ही लिया है। तो जो बच्चे लिख रहे हैं वो लिखिएगा, और जिन लोगों ने पीडीएफ ले रखी है पहले से ही तो उनको ये क्वेश्चन जो है वो उनको मिल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.